हेलो दोस्तों, मैं जी स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Jeet For You पर। आज के इस वीडियो में अपन देखेंगे NAS राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वे कक्षा छठवीं विषय हिंदी नौवां सप्ताह का पेपर। तो नौवीं सप्ताह का अपन इसमें प्रैक्टिस करेंगे, तो आपको पूरी वीडियो लास्ट तक देखनी है। क्या है, यहाँ से देखना अपना गद्यांश स्टार्ट होता है। निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए, ठीक है ना। तो निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर अपन को प्रश्नों के उत्तर देने हैं। बाल गीत कक्षा चार स्तर पर अपन को ये दिया गया है, लेकिन अपन कक्षा छठवीं का देख रहे हैं, ये आपको याद रखना है, ठीक है ना। ये बताया गया है कि बाल गीत कक्षा चार स्तर का यहाँ पर दिया गया है, तो आपसे आंसर्स बनने चाहिए। चलिए, पहला क्या है, नन्ही चिड़िया उड़कर आई। चिड़िया कैसे आई? उड़कर आई और कहा दो खाना। नन्ही चिड़िया उड़कर आई और उसने क्या कहा? खाना दो। और सुनो फिर मीठा मीठा। फिर कैसा सुनो? मीठा मीठा, मुझसे कोई गाना। गाना कैसा था? मीठा मीठा, ठीक है ना। मैंने उसे दिया कुछ खाना, उसने गाना गाया, पंख खोलकर ठुमक ठुम ठुमक ठुमक अपना नाच दिखाया। ठुमक ठुमक अपना नाच दिखाए। किसने लिखी है? डॉक्टर श्री प्रसाद ने कविता लिखी हुई है, ठीक है ना। अगर आपने इससे पहले वाली वीडियो नहीं देखी तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं, सारी की सारी वीडियो मिल जाएंगी पहले सप्ताह से लेकर आज तक के सप्ताह तक, ठीक है ना। और पीडीएफ फाइल के लिए आप मेरे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। Telegram चैनल का नाम है Jeet For You, वहाँ से जाकर आप इस पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर सकते हैं और इसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। लिंक ओपन नहीं होती है तो आप डायरेक्ट सर्च कर लीजिएगा। चलिए, यहाँ से अपना पहला क्वेश्चन स्टार्ट होता है। उड़कर कौन आया? तो उड़कर कौन आया था? चिड़िया, ठीक है ना। तो इसलिए डिस्क्रिप्शन मतलब गद्यांश को पढ़ा जाता है। आगे चलिए, चिड़िया ने क्या मांगा? तो अगर आप इसको पढ़ते नहीं तो इसमें क्या लगा देते? दाना। पर दाना इसका आंसर नहीं है, इसका आंसर क्या है? खाना। चिड़िया ने खाना मांगा, ठीक है ना। अगर आपको देखना है तो आप यहाँ से फिर से देख सकते हैं। यहाँ उस और कहा दो खाना, कहा ना, चिड़िया उड़कर आई और कहा दो खाना, ठीक है। आगे, चिड़िया का गाना कैसा था? चिड़िया ने कहा था मुझे खाना दो और सुनो मीठा मीठा गाना। तो उसका गाना कैसा था? मीठा। और आप साथ ही साथ अगर कमेंट नहीं कर पा रहे हैं तो मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं। मेरे Instagram की आईडी है जितेंद्र जीरो छः जीरो छः, वहाँ से जाकर आप डायरेक्टली मुझे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं और मैसेज का आपको तुरंत ही रिप्लाई मिलेगा, कोई भी टाइम नहीं, एनी टाइम आप कभी भी मैसेज कीजिए आपको तुरंत रिप्लाई मिल जाएगा। आगे चलिए, चिड़िया ने नाच क्यों दिखाया? खुश होकर। चिड़िया ने नाच क्यों दिखाया? खुश होकर दिखाया। देखिए, दुखी होकर, लड़ कर और घबरा कर तो एक कोई दिखाएगा नहीं, खुशी होकर दिखाएगा। आगे चले, अब क्या ठुमक ठुमक का अर्थ क्या होता है? ठुमक ठुमक कर, ठुमक ठुमक लिख दिया है तो इसका अर्थ क्या हो गया? ठुमक ठुमक कर, यानी कि ठुमके लगाकर। ओके, आगे चलिए। अगला है, निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो इस गद्यांश को अपन पढ़ेंगे और प्रश्नों के उत्तर देंगे। रंगों का त्योहार है होली, खुशियों की बौछार है होली, लाल गुलाबी पीले रंग सभी रंगीले देखो, पिचकारी भर भर ले आते, एक दूजे पर सभी चलाते, होली पर अब ऐसा हाल, हर चेहरे पर आज गुलाल, आओ यारो इसी बहाने दुश्मन को भी चलो मनाने। ठीक है ना। तो ये है अपन ने कविता पढ़ी, कविता पढ़ ली है तो इसको थोड़ा समझा देता हूँ। देखिए रंगों का त्यौहार होता है उसे अपन क्या बोलते हैं? होली। और खुशियों की बौछार कब होती है? होली में। ये देखिए लाल गुलाबी पीले रंग सभी रंगीले हो, देखो रंग कैसे होते हैं? रंगीले होते हैं। तो, तो सीधी सीधी बात है कि रंग होंगे तो रंगीले ही होंगे। पिचकारी भर भर ले आते, पिचकारी भर भर के ले आते और एक दूसरे पर चलाते हैं। होली पर अब ऐसा हाल, सब चेहरे आज लाल गुलाल। कैसे चेहरे हैं? आज गुलाल हैं, ठीक है ना। आओ यारो इसी बहाने दुश्मन को भी चलो मनाने, यानी कि जो अपने दुश्मन है उनको भी मनाने अपन चलते हैं। किसने बनाई है? गुलशन मदान ने, ठीक है ना। आगे चलो, तो देखिए यहाँ से अपना पहला क्वेश्चन स्टार्ट होता है इसका। होली किसका त्योहार है? रंगों का त्योहार है। इसलिए मैंने आपको दोबारा समझाया है कि आपको कोई भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट ना रह जाएगा, फिर भी डाउट रहता है तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। आगे चले, बच्चे क्या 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 भर भर कर ले आते हैं? पिचकारी। क्या भर कर लेते आते हैं? पिचकारी। ओके, आगे चलिए, रंग कैसे दिखते हैं? देखिए अभी मैंने बताया था कि रंग है तो ऑब्वियसली मतलब रंगीले ही दिखेंगे, तो आंसर क्या हो जाएगा? डी, रंगीले, ठीक है ना। सबके मुंह पर गुलाल क्यों है? होली के कारण गुलाल है। देखिए दिवाली में होता नहीं है, रक्षाबंधन में भी नहीं होता, दशहरा में भी नहीं होता, होली में गुलाल होता है, तो गुलाल क्यों है? होली के कारण। आगे, दुश्मन का विलोम क्या होता है? देखिए दुश्मन का विलोम होता है दोस्त, और दोस्त का विलोम क्या होता है? दुश्मन। अगर पर्यायवाची पूछता है इसका तो क्या हो जाता है? शत्रु, जो कि अभी नहीं है। ओके, तो यहाँ पर अपन ने पूरा का पूरा सॉल्यूशन इसका देख लिया। अगर कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ लीजिएगा। अब क्या करना है, आपको वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं ऐसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।